गोरों को गोरों के देश में घुसकर वारा है इंडिया ने आज और बड़ी फत्व आसिल की है टीम इंडिया ने इन इंडिया यह जो यह वाली टीम इंडिया ना मैं without any doubt कह सकता हूँ कि यह इंडिया की हिस्ट्री की बेस्ट टीम है पाकिस्तान में जिन्दें भी किर्केट के उपर अपनी रहे देते हैं अपने वीडियो बनाते हैं दो आपके लिए उन्सारे किर्केट एक्पर्ट को एक वीडियो में ले आया आपको दूसरा वीडियो देखने की जरूरती है नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारी यूटूब चैनल में आज मैं आपके लिए एक नया पाकिस्तानी वीडियो लेके आई हूं तो एक बार वीडियो देखिए और आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें कॉमेंट करें और वीडियो को शेर करें आज टीम इंडिया ने एक बार फिर की है हिस्ट्री क्र गोरों को गोरों के देश में घुसकर वारा है इंडिया ने आज और बड़ी फता हासिल की है टीम इंडिया ने इसको आप नो डाउट एक हिस्ट्री क्रियेशन कह सकते हैं बड़ा कमाल किया है जो शारदुल ठाकूर है क्या गोल्डन बॉय बने हैं जी वह इंडिया के बहु सान जैसे मुलकों को भी सीखना चाहिए कि हम भी अपने टैलेंट को नरिश करें उसको प्रॉपर तरीके से बना कर आगे लेकर क्या हैं कि पीछे जो बैटा हुआ बैट बैंच है ना उसकी एक टीम पूरी बनाके दुनिया की किसी टीम से लड़ाई जा सके इतना जबरदस कंपिटीशन मैंने टीम इंडिया में देखा कमाब और जिस तरह से कोली लीड कर रहे हैं टीम इंडिया को क्रेड़िट गोज टो इंडिया को अवर आल आप देखें 191 फॉर आल आउट से आप स्टार्ट करें और फिर जो है वो 360 रंस का टार्गेट इंगलेंड को देना औ उपर बॉलिंग कंडिशन में जो हत्यार है सब कॉंटिनेंट वाला रिवर्स स्विंग वाला वो हत्यार यूज़ करके ये जीत हासिल करना बहुत बड़ी काम्याबी है टीम इंडिया के लिए टीम इंडिया को बात बात देनी बनती है और ना सिर्फ टीम इंडिया को प्वारग बात देना बन्दी है कि वो अपनी टीम को बहुत सपोर्ट करते हैं май क्रिकेट को और अब T20 वर्ल कब से पहले वो कह रहे हैं जी हम मुनासिब नहीं समझते हैं हम आपकी टीम की कोचिंग करें तो यह वाला हिसाफ वहाँ पे नहीं होता वहाँ पे अगर शास्तिरी है तो वह शास्तिरी है वहाँ पे अगर विरात कोली दो साल से से सेंचरी नहीं कर रहा, दो साल से उसकी एवरेज डाउन है, तो वो आज भी कप्तान है, वहाँ पे क्लास देखी जाती है, वहाँ पे फार्म की बात नहीं की जाती हमारे हाँ, थोड़ी सी फार्म खराब हो मुहम्मद आमिर की, तो हम कहते हैं बाइर निकाल दो इसको टीम से, बाइर कर दो इसको टीम से, आज जस्पूरीत बुम्रा ने एक बार पिर पे किया है, बहुत ही क्रूशल विकेट्स हैं वो दोनों ओली पॉप की और जॉनी बेरिस्टो की जो बुम्रा ने ली हैं, और मैच में वापस लेके आपनी टीम को, ऐसा लग रहा था है, शायद इ जाए, शायद ड्रा हो जाए, इंडिया के तो चांसी से नजर नहीं आ रहे थे आज दिन के स्टार्ट में लेगें, क्या शांदार कमबेक है, आपको टीम इंडिया ये जो ये वाली टीम इंडिया है, मैं विदाउट एड़ाउट कह सकता हूँ, कि ये इंडिया की हिस्ट् उसके साथ, तो भारत की शांदर जीत की आप सब को बहुत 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 सारी बदाई या जिस तरीके से इंडिया ने कमबेक किया ना वैसा आपने किर्केट का फैन हूँ, फैन बढ़ा वाला, मुझे पता है अगर आप यहां तक आ गए हो और मुझे सुन रहे हो, तो आप बहुत बड़े वाले पैनों, क्योंकि आप निचोड़ देना चाहते हो, तो ऐसे ही आपका भाई है, और आपको एक काम और करना है, आपको इंडिया की जीत की मुबारक बाद से कमेंट पढ़ देना है कमाल कमाल जी भूमरा का वो जो यॉर्कर बेस्टों को वन अफ दे बेस्ट और इसे अच्छा जानदार शानदार तग्रा किसम का यॉर्कर बोथ कम देखने को मिलता है कोजी, मैनी मैनी कंवर्डियेशन्स, इंडिया बेयावो, कोर टेस्ट मैच, इंगलेंड के अंदर जीत चुपाया है टेम इंडिया टेक अपो और आज ये प्रूव हो गया है ली के भारती टीम की जो गेंद बाजी है उसको आप अग्नोर नहीं कर सकते है वह स्टिल दुनिया की नमबर वन गेंद बाजी है मज़ा आजी मज़ा नहीं ता इसकी जितनी तारीफ की जाएंगे कम है उमेश यादफ तीन आज बालिंग यूनिया बाज कर रहे हैं इंडिया की क्यो नमबर वन बालिंग है यादफ ने आखरी विकेट नकाला है तीन विकेट उमेश यादफ के दो बुमरा के दो हुज फिश जो है वो पकड़ी है आपके ठाकुर ने जटू ने भी बाल स्पिन किया है आज कंडिशन थोड़ी ड्राय हो गए थी और बाई किसी ने नहीं छोड़ा आज किसी ने कोई माफी शापी नहीं थी आज आज सब को तुनके रखा है चाहे आपके रूट होजएं इस तरह किया यौकर्स मारें आज अज जना बालेर रिवस्विंग की ने च्छाग एंटिया ठाक कर गें बहुत बड़ी जीत यह बहुत बड़ी जीत है और इंगलेंड का िखना चूरह गिया बारत में अपैस् रिस इंगार्ट में बह बहुत बुरा खिació तर ये फ अस्टेलिया से जो कहानी शुरू हुई थी वो कहानी खतम नहीं हुई है। अस्टेलिया से जो कहानी शुरू है। बोडी लेंगविज चलती है। अगर कप्तान में एग्रेशन होगी। कप्तान पॉजिटिव सोच रोकर तो सारी में याली ट्रैवल करेगी। तो यह पहली इनिंग से दिख रहा था। हाला के इस विकट पे इस कंडिशन में सो रंस की लीड के बाद बैटिंग करना बड़ा मुश्किल चीज थी यह कि जी रोहिश शर्मा को क्रेडिट देना चाहिए कि जिस तरह की उसने बैटी है प्रेशर में बैटिंग किये जिस तरह का वो स्टोक प्लेज है उसने अपने स्टोक को रोग के टीम के लिए कि जी डिफेंसिव होके खेला बड़ा जबरदस खेला दूसरे लोगों ने बड़ी जबरदस परफॉर्मिस दी लेकिन एक नाम मैं आपको कहूँगा कि जो यह ठाकुर है कि जो इसकी दोनों इनिंग्से थी जो इसने मौके पे खेली और जो इसने क्रूशल विक्टिय ली है तो यह कोई बहुत अट्रेक्टिव प्लेइड नहीं है लेकिन बहुत एफेक्टिव फ्लेइर मुझे लगा कि ये अफेक्टिव है कि ये टीम के लिए ना मौके मौके बे जहां उसको विकट की जूर्ट पढ़ती थी वहां वो ये विकट ले जाता था जहां स्कोर की जूर्ट पढ़ती थी क्योंकि जो इसका पैरे निंग्स में भी 50 था ना वो बहुत क्रूशल था कि कि जी अगर कहीं माई इंडिया 130 पे 40 पे उट हो जाती है तो फिर कमबेक करना बहुत मुश्किल हो जाता लेकिन इसके दोनों निंग्स में और दूसे निंग्स भी इसकी साट रंच लिए बड़े जबरदस इसने परफॉर्मिस दी है और मैं बाकी सारे बॉलर्स का यादेव ने बड़ी जबरदस बॉलिंग्स सारों से बेतर क्वालिटी ये लग रही थी कि जिसनम ये आखरी और भी कर रहे थे तो इनर्जी लेवल बहुत आई था सुराज ने कोई इस ट्रेस में बहु करते ना तो फिर जीत आपके पास है ना खुदाना शुरू हो जाती है तो ये तो अभी अल्ला की रहे कि कि मैं इसलिए कहरा हूँ कि पहले टेस मैच में अगर बारिश ना हो तो मेरे खाल में इंडिया ने स्कोर चेस कर जाना है ये 3-1 हो जाना था तो ये क्रिकर ना को अपनी जगह पर रख के खेल रहे हैं ये बड़ी जबरदस चीज़ है कि यूजली जिसने बाप है ना एक फॉर्मेट खेलना शुरू है तर आज कर टी ट्विंटी जैदा हो रहा है या बंडे जैदा हो रहा है लोग इसको देख रहे हैं उसके बद बड़ा मुश्किल ह मैच के बाद है ना इंग्लेंड ने भी कमबेक किया था बड़ा स्ट्रॉंग कमबेक किया था तो आखरी टेस्ट मैच भी ऐसा नहीं होगा कि कोई बंसाइड होगा लेकिन यह कि अच्छे क्रिकेट देखने को भारत की शांदर जीत की आपको शांदर बनाई सबसे पहले त इतने भी क्रिकेट के फैनवा है उन सब का दिल बाग बाग हो गया अंग्रेजों को उनी की धरती पे जाके चाटे मारना कम नहीं होता वो भी 2-0 से आगे है क्योंकि हम हैं इंडियन इंडियन सब से आगे और सारे पाकिस्तानी मीडिया को आप देख चुके हूँ समझ चु सब्सक्राइब हो आपको लग्दाग मोटर ब्लोगिंग करके वीडियो डिट करना भी शूरू नहीं है क्योंकि अभी में हूं मुंबई में और वो सारी भाइले जेपूर के अंदर तो जेपूर जाओंगा एडिट करूँगा और अपलोड कर हुआ और आपको लग्दाग सब्सक्राइब आपके भाइब को ब्लोगर बना है इतना तो सपोर्ट कर सकते हो अपना खयाल रखिएगा हरेक रशना जय हिंद बंदे मात्राव